ग्रियस्त लोगों को इसके अनुस्ठान से क्या-क्या सिद्ध करना चाहिए, सो अगले मंत्र में प्रकाशित किया है, अग्नी ग्रियापता इत्यस्य रिशिह साएवा, सर्वस्या अग्निर देवता, पूर्वार्धे, निचरत्पंतिश चंदहा, पंचमह स्वरहा, उत्रार्धे, गायत्री चंदहा, शडजहा स्वरहा, ओम् अग्ने ग्रिहपते सु ग्रिहपते स्थ्वया अग्ने अम् ग्रिहपतिना भूयास अगं सु ग्रिहपते स्थ्वं मया अग्ने ग्रिहपतिना भूयाह अस्थुरी नौं गारपत्यानी संतोषत अगं हिमाह सूर्यस्या वृत मन्वावर्ते हे घर के पालन करने हारी परमिश्वर आप ब्रमांड, शरीर और निवासार्थ घरों के उत्तमतासी पालन करने वाले हैं उस उक्तुगुण वाले आपके साथ मैं भी अपने घर का उत्तमतासी पालन करने वाला हो जाओं हे परमिश्वर जो मैं स्रेष्ट कर्म का नुष्ठान करने वाला धर्मात्मा और पुरुशार्ती मनुष्य हूँ उस मुझसे आप उपासना को प्राप्त हुए मेरे घर के पालन करने वाले हुजिए इसी प्रकार जो हम इस्तरी पुरुश घर के स्वामी हैं सो हमारे अठाज जो ग्रिहपती के सयोग से घर के काम सिद्ध होते हैं वे जैसे निराल अस्यता हो वैसे सिद्ध हो इस प्रकार अपने वर्तमान में वर्तते हुए हम इस्तरीवा पुरुश आपके वर्तमान जिसमें अच्छी प्रकार रात्रीवा दिन होते हैं उसमें सौ व से भी अधिक सुख भोगें जो संसार रूपी घर का निरंदर रक्षा करने वाला जगदीश्वर है उसका आश्रे करके भौतिक अगनी आदी पदार्तों से स्थिर सुख करने वाले सब काम सिद्ध करते हुए हम सौ वर्ष जीए और जितेंद्रता से सौ वर्ष से अधिक भी सुख पूर्वक जीवन को भोगें अब जो सत्या आचरन से सुख होता है सो अगले मंत्र में प्रकाशित किया है